Hello everyone, once again welcome back to our YouTube channel So in this video we are going to start and discuss about our next lesson and that is lesson number 3 So elasticity of demand के बारे में इस classes में हम discuss करने वाले हैं इससे पहले हमने lesson number 1 and 2 को अलमोस्ट कवर कर लिया है तो अगर आपने previous classes को नहीं देखा है तो इसी classes के साथ में जो playlist attached है वहाँ से आपन classes को देख सकते हो तो आज की जो हमारी class है जिसमें हम lesson number 3 को start करने वाले हैं तो जो की है हमारे elasticity of demand के बारे में इसके अंदर काफी सारे low आते हैं काफी सारे ऐसे point है, concept है जिसको हम clear करने वाले हैं तो सबसे पहले जैसे कि हमें पता है कि किसी भी product का जो demand है वो काफी सारे other commodity पे depend करते हैं मतलब कि अगर हम किसी वस्तू के लिए किसी भी product के लिए अपनी demand को वहाँ पे रखते हैं तो उसके लिए काफी सारे अलग point भी है जो कि हमारे demand को निरधारित करते हैं जैसे कि हमारा income हो गया, जो product है उसका price हो गया ठीक है, उसके बाद में अगर वो उसका जो taste है, उसका जो preference है, वो कैसा है उसका advertisement कितना ज़्यादा किया जाता है, लोगों तो उसकी बारे में कितना ज़्यादा जानकारी पहुची हुई है तो यह सारे काफी ऐसे सारे point है, जिसके base पे किसी भी product के demand को set किया जाता है तो elasticity of demand के अंदर हम यही चीज पढ़ते हैं, कि किस तरीके से, अलग variance में अगर changes आ जाते हैं तो किस तरीके से हमारे जो demand है, वो change हो जाता है अगर prices कम हो जाता है, तो किस तरीके से demand बढ़ जाता है और इसके opposite किस तरीके से होता रहता है, तो यही सारे point है, low है उसको हम elasticity of demand के अंदर discuss करते हैं तो इस lesson के तरू हम किन-किन चीजों को discuss करने वाले है, and cover करने वाले है आप यहां से देख सकते हो, one by one seven point है जिन सभी को हम classes के तरू मतलब lesson number three में cover करेंगे तो सबसे पहले the concept दे रखा है, कि इसके बार में पहले हम concept पढ़ेंगे कि elasticity of demand है क्या तो elasticity of demand के अंदर हम measure करते हैं, मतलब यह एक तरह हमारे लिए device है जिसके तरू हम measure करते हैं कि किस तरीके से जो demand के quantity है, वो दूसरे अलग factor में changes होने पे जो वो एक demand है वो बदल जाती है तो elasticity of demand यही कहलाती है, इसके अंदर कुछ अलग point है, जो कि इसको निर्धारित करती है जैसे कि prices of huda goods हो गया कि किसी भी समान का मतों किसी भी product का price कितना जादा है यह उसके demand को सबसे जादा निर्धारित करती है कैसे करती है अगर price जाद है तो उसको कम ही लोग purchase कर पाएंगे मतलब कि जिनके पास सही पैसा है सही रूपे है वो तो उसको purchase कर पाएंगे बद जो एक middle family है जिनके पास काफे जादा कम money है वो उस product को नहीं खरीद पाएंगे तो price जो है सबसे जादा main point होता है जिसके तुरुक किसी भी demand को set किया जाता है then उसके बाद में कुछ अलग से related goods भी होते हैं जो कि price को set up करते हैं उसके बाद हमारा next रहता है income कि अगर consumer का income जादा है तो वो महंगी चीज को भी easily buy कर पाएगा अगर जो consumer उसके income काफी जादा कम है तो वो महंगे समानों को कम खरीद पाएगा तो यही सारे जो points है जिसको हम measure करते हैं degree निर्धारत करते हैं कि कि किस तरीके से law of demand है वो change होता रहता है बार-बार किसी ना किसी point के base पे तो यही कहलाता है हमारा price elasticity of demand तो I think आपको यहां त जो में परिवर्तर आने पर जब हमारे demand में changes आ जाते हैं तो यही हमारा क्यालाता है price elasticity of demand जैसे कि यहां पर एक example के तुरू हम समझने वाले हैं कि किस तरीके से जो goods x है अगर इसका prices में change आ जाता है तो किस तरीके से जो y goods है उसमें दूसरा से changes आ जाता है मतलब कि इसको ज ज्यादा deeply discuss करेंगे आगे लेकिन यहां पर हमारी starting class है तो पहले आपको overview लेना है मतलब कि जो भी concept को deeply पढ़ने वाले हैं उसके बारे में आपको basic point पता होना चाहिए कि elasticity of demand क्या है क्योंकि जब आगे जाके आप चीजों को deeply discuss करेंगे हम तो वहां पर आप चीजों को relate कर प और आपको बस यहां तक मतलब कि जहां तक मैना भी classes करवाया है चार से पांच मिनिट के अंदर तो यहां तक आपको बस यह पता होना चाहिए कि demand क्या है और elasticity of demand है क्या उसके बाज हमरे next point है price elasticity of demand अब जैसे कि हमने demand के बारे में पढ़ लिया कि price elasticity of demand है क्या तो देखो price elasticity को जब हम उसको measurement करते हैं तो उसके लिए कावी सारे हमारे पास अलग-अलग method रहते हैं अलग-अलग हमारे पास formula लाते हैं तो सबसे पहला अगर हम simple तरीके से देखे कि price elasticity of demand है क्या तो इसका formula है percentage change in quantity demanded by में percentage change in price कि अगर किसी भी जो product है उसके अगर quantity में कितना percentage changes आता है उसक प्राइज में कितना ज्यादा percentage changes आता है उसके बाद इसी जो यह formula रखा इसको थोड़ा से और हम थोड़ा सा deeply कर देंगे जहांपर हम यह देखेंगे percentage change in quantity demanded by में original in quantity और multiply by 100 फिर इसको हम by में करेंगे change in price by में original price और multiply में 100 यह हम इस तरीके से formula रखेंगे इसके अंदर value को put क करेंगे और इसको solve कर लेंगे तो इससे पता चलेगा हमें किस तरीके से price elasticity of demand को निर्धारित करते हैं तो इसके अंदर कुछ अलग से point है जैसे कि अब हम पढ़ने वाले हैं कि perfectly in elastic किसे कहते हैं बिल्कूल perfectly elastic elastic किसको कहते हैं unit elasticity किसको कहते हैं इसके साथ में ही जो define किया गया कि उससे क्या हो जाएंगे कि किस तरीके से जो demand का जो elastic हो किस तरीके से change होता रहता है perfectly cup होता है unit कब रहता है perfectly cup रहता है इस तरीके से जो भी 5 point होते है 5 concept होते हैं इसको clear करने वाले हैं तो सबसे first point है पहले तो हम figure दिखा दे तुम आपको जिसे थोड़ा सा आप in line को relate कर प ठीक है अब पहले हम क्या करेंगे इसके जो concept है पहले उसको clear करेंगे उससे क्या होगा जो diagram दे रखा वो भी हमें ज्यादा सही तरीके से clear हो जाएगा तो इसका मतलब यह है कि यह first case है जिसमें हम देखते है जो price का जो elastic हो कैसे change हो जाता है तो सबसे पहले इसका जो नाम है that is perfectly inelastic तो इसके अंदर क्या देखा जाता है कि when there is no change in the quantity कि कि किसी भी product के quantity में अगर कोई भी change नहीं आता है then in response to a price change elasticity of elasticity of demand is said to be equal to zero demand is described as perfectly inelastic मतलब कि अगर किसी भी product के जो quantity रहता है उसके demand में अगर कोई भी changes नहीं आता है तो वह कहलाता है हमारा perfectly inelastic इस line का मतलब यह है कि दुखा में आपको diagram के तुरह को clear करवाते हूं कि जब अगर prices में किसी भी तरीके से changes आता रहता है मतलब कि देखो पहले prices P1 था फिर P2 फिर P3 हो गया मतलब कि जो prices वह बढ़ती जा रही है लेकिन उसके demand में कोई भी फर्क नहीं आ रहा है जो आपका इनको आप आगे के point में समझोगे तो यहाँ पर क्या दिखाईदेर आपको कि जैसे कि prices तो उपर जाता रहा है मतलब P1, P2, P3 इस तरीके से बढ़ती जा रही है लेकिन जो आपका demand है वो वही के वही है इसका मतलब यह है कि simple सी line में आपको clear करवा हूं तो अगर prices में कितन इनलास्टिक कि इसके अंदर prices में changes आने पर demand के quantity में उसके जो demand किया जाता है कि किस तरीके से आगे बढ़ रहा वो बिल्कुल भी change नहीं होगा तो हमारा first point था आपको सही तरीके से समझ आगे हो कि मैं दुबारा line को repeat कर रहूं ताकि अगर पीछे कोई भी confusion हो तो आपको clear ह जाए कहने का मतलब यह है कि perfectly inelastic कब होगा जब prices में changes आने पर उसके demand में कोई भी फर्क ना आए that is called perfectly inelastic कि हमारा price बढ़ता जा रहा घड़ता जा रहा है उससे कोई फर्क नहीं पर रहा हमारा जो demand है वो वही के वही है example कि तुरू समझ लेते हैं अपनी life से relate करके माल लो आप एक दूध लेके आते हो वह माल लो 30 रुपीज का है वह 30 से 35 हो जा रहा तब भी आप उसके एक कीलो को खरीद रहो वन लेकर आरहा हो जिए घर में अगर उसका price 30 से 25 हो जाता तो भी आप एक किलो ही लेकर हो गये वन केजी खरीद हो गये अगर उसका price 30 से 40 ऐना हो जाता तभी वह बिया pe за को भी ऊज़ीद किलाओं तो यह कौन सा example ओगे यह example हो پर Pocket inelastic type निक आप यह फर्स्ट कंडिशन के थोड़ा सा प्वोजिट हो जाता है इसमें क्या होता जो प्राइस है वो फीक्स हो जाती और इसका क्वांटिटी है वो बढ़ती ही चली जाती है तो अब पहले इसके जो लाइन है उसके थूरू पहले क्लियर कर लेते क्योंकि आपको एक्जाम में तो लाइन के थूरू इसको बताना ही है तो इस बज़े से पहले हम इन लाइन के थूरू कंप्लीट कर लेते हैं कॉंसेप्ट को क्लियर कर लेते हैं तो सेकिंड जो कंडिशन है उसके अंदर यह बताया गया है वें दियर इस एन इंफिनिट चेंज इन क्वांटिटी डिमा The elasticity of demand is set to be equal to infinity and demand for the good is described as perfectly elastic इसका मतलब ये है कि जब डिमांड में infinite, infinite का मतलब है कि वह जीज फिक्स नहीं है, कहीं पर भी वह बिल्कुल स्थीर नहीं होगा, वह बढ़ता या घड़ता जायागा मतलब कि बढ़ भी सकती है वह घटी भी सकती है वह dependent करता है हमारे situation पर लेकिन अगर प्राइज जो है वह बिल्कुल fix रह जाएगा तो यह कहलाएगा हमारा perfectly elastic अब आप डाइग्राम के तुरू समझे इस चीज को कि यहां पर जैसे प्राइज दे रहा है यहां पर हमारी quantity रहत यहां पर क्या बताएगा जो प्राइज है वह तो fix हो जाते है लेकिन जो quantity है वह बढ़ती चली जाते है बढ़ भी सकती है वह घट भी सकते है वह depend करता है हमारे condition तो टाइम पर करता है लेकिन जो एक यहां पर हम जो जो concept की बात कर रहे हैं उसके अंडर में इसी चीज को define क कि प्राइज फिक्स हो जाती है जो डिमांड का ग्वांटिटी रहता है वो बढ़ती घर्ती चलिए जाती है जैसे कि किसी भी प्रोड़ेट का माल लो जो प्राइज है वो 20 रुपीज है अब वह वह प्राइज घ्रीजे लेरें हमारे जमन करां आज तर एक रहे लगई हमारे के कंजपशन पर हमारे इसे को ज़्यादा चेंजिस उसक फरीयों कोफेति différentes सबसे में इंपोटेंट यही है जो आप पर हम पांच को समझते हैं कि किस तरीके से जो डिमांड का इलास्टिक उसमें चेंज आता रहता है तो इन पांचों पॉइंट को आपको सही तरीके से समझना है क्लियर रखना कोई भी कंफ्यूजन नहीं रखना अगर आप चाहो तो अपने किसी भी कोपी में जहां पर आप नोट्स बनाते हूं चीजों को लिख के और साथ में एक एक इग्जैंपल भी डाल देना उससे क्या हो जाएगा इन फ्यूचर के लिए वो चीज़े आपको याद रह जाएंगे आप डिसकस कर लेते हैं अपने थर्ड कंडिशन को इस कंडिशन का नाम है यूनिट इलास्टिसिटी इसके अंदर क्या होता है कि जितनी जादा पहला हम लाइजन के थू समझ लेते हैं फिर मैं आपको एक्जैंपल बता दूँगी कि इस लाइन का मतलब यह है कि यहां पर यह बताएगा कि कितना अगर प्राइजिज में जितना चेंजिज आ जाता है तो उसके अकोडिंगी उतनी ही जादा अगर उसके क्वांटिटी में चेंजिज आ जाते हैं तो यूनिट इलास्टिसिटी नहीं समझ आया है मैं इसको आपको एक्जैंपल के थूरू बताती जैसे उसका प्राइजिज जो है 30 से 20 हो गया वैसी हमने क्या किया उस प्राइज की जो क्वांटिटी है उसको हम दो खरीदने लगे जैसे ही वो 30 रुपे से 40 रुपे हो गया हमने क्या किया उसको आधा मतलब कि मानलो उसका हाफ खरीदने लगे मतलब वन केजी के जगे पर हम हाफ केजी लाने लगे ठीक है अगर माल लो उसका जो प्राइजिस है अगर वह 30 से लेके 20 पर आ जाता है 10 पर आ जाता है तो हमने क्या क्या हमारी जो क्वांटिटी है वह भी तो बढ़ गई न साथ साथ तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जतनी जादा प्राइजिस में चेंज आ रहे हैं उसके according उतने ही जादा क्वांटिटी में चेंज आना that is called unit elasticity यहां पर डाइग्राम के थु मैं आपको क्लेर करवा देती हूं कि मालो इहां पर दियाद्ग्राम को ध्यान से समझना कि यहां पर जो हमारा क्वांटिटी यहां पर हमारा प्राइजर्ज 그건 कि उसका बीधर पराइसे प्राइज उसके bouffa Iron क्वांटी ज्यादा खरीदना कर दिया कि हमने क्वांटी कर दिया कने कि अकर एक प्राइस द मालो कला प्रॉड प्रोडक्टा झस कर दिया कि वह तो अद्र चुक्ति कर्दों क्रणें का रोगा इस चाहिव में कि बाल राइस को मैंद स्थी Goodbye हैं जय स més paris 50 उसका पचाह्श फरीदने लगे- आपने त्विसक faut- car हिख जलिगे- हयाि जैसे प्राइस के छोड़िया च ada गया आप जाह combo क्रीदने लग जैसे जोवर्ड पाइस यह के अचाहिज है्गे-पचाहिथ 50-60 आप और दीन ने या बेक्टिको यह तो समान को कम ज़्यादा खरीद रहें तो यहीं एक concept है जो की बताता है इस जो हमने अभी समझाए इस पूरे concept को तो आय थिंग आपको यह समझ आ गया होगा यह जो हमारा third concept है जिसके हंदर आम यह देखते हैं कि prices में कितनी ज्यादा चेंजिस आने से उसके quantity में कितना ज्यादा चेंजिस आ जाता है तो यह हमारा third concept था तो अब आपको जाके सही तरीके से समझ आ गया होगा कि unit elasticity है क्या तो अब यह जो fourth concept है उसको start करने से पहले मैं आपको तीन concept को बिल्कुल पक्का कर देते हूं कि किस तरीके से तीनों को हमन उसके price में कोई changes नहीं आता है मतलब prices fix हो जाती है जो quantity है वो बढ़ती घड़ती चली जाती है और unit elasticity कब होगा जब उसके prices में जितना ज्यादा changes आगा उसका quantity है वो भी उतनी ही ज्यादा changes हो जाएगे मतलब कि price कम होगा मतलब prices कम हो गया तो हम उसको ज्यादा खरीद doubt को लेकर मत चलना क्योंकि यह जो subject है थोड़ा सा दूसरे subject के अगर हम comparatively देख लें तो यह थोड़ा सा tough हो जाता है तो economics थोड़ा सा मतलब कि इतना ज्यादा hard है नहीं अगर आप सही तरीके से समझोगे तो मैं यह नहीं कह सकते है आपको क्या hard है hard नहीं है क्योंकि सब माल क्लियर करते जाओं तो एंडिंग आपको बिल्कुल पर्फेक्टली आजाएगा आपको जो subject हो बिल्कुल उस पर कमांड बन जाएगी मतलब कि वह जो subject आपको सही तरीके से क्लियर हो जाएगा तो कहने का मतलब मेरा बस यही है कि सारे point को साथ साथ क्लियर करते हुए चलना पररेंटेस चेंजेंग इन्त इन्त पर्सेंटेज चेंज मंडेटे बार्ट अ इस की डिरेंटेग्रम सेस्चाथ परिटीज के स unhealthy लर्मांड आपको की से इसे मांद के चलना हो उसके बाद क्या वजय से प्राइज कम हो गया आपने उसके जो क्वांटिटी को प्रचेस कर लिया मतलों प्राइज कम हो गया था हमने उस समान को जादा खरीद लिया तो यह हमारा FOURTH कंडिशन के अंदर आ जाता है तो यहां पर यहीं बताएगा कि अगर जो एक प्राइज में चेंजिस से जादा है कि थोड़ा सा भी चेंजिस आएगा उसके क्वांटिटी में उससे ज्यादा चेंजिस आजाएगा तो यही कहलाता है हमारे कि मतलब कि से मैं मैं दुबारा सोगा से इंकि मतलब माइं उसके सट्रव के अनने में तुलना में काफी ज्यादा है कि और जो प्राइजज के अधर भी है लेकिन वह क्वांटिटी ओफ जो परसंटेज उसके चेंज़ से कम है जो क्वांटिटी का जो परसंटेज वह ज्यादा है तो यह कैलाएगा हमारा सिके वाज फिप्त कंडिशने इसके अंदर अपोजिट बता कैंगा है इस इंदर फॉर्थ कंडिशन का यह जिस्ट कंडिशन का यह जस्ट उल्टा है फॉर्थ कंडिशन में कौन था quantity of percentage का जो changes था वो जादा था फिप्थ कंडिशन में ऐसा नहीं है इसमें क्या हो जाएगा उल्टा हो जाएगा अपोजित हो जाएगा इसमें जो prices में changes आ रहा है वो quantity में changes से जादा है तो इसको हम क्या कहेंगे इन इलास्टिक जहां पर जो quantity of demand है इसमें कम changes आता है जो प्राइस है इसके जो परसेंटेज जाएगे सकते हो कि पीटू से पीवन कितना ज्यादा है लेकिन वहीं पे कीव न से क्यू तो कितना ज्यादा कम है तो यहां से आपको चीजे क्लियर हो सकते हैं जबकि जो फॉर्थ कंडिशन है इसमें देखो प्राइस में कितना कम changes है लेकिन जो क्वांटिटी है यहां पे कितना ज्यादा changes है लेकिन पी में जो प्राइस है उसमें काफी कम percentage changes है और जबकि फिफ्ट कंडिशन में देखो यहां पे प्राइस में कितना ज्यादा difference है लेकिन जो क्वांटिटी है उसमें कितना ज्यादा कम जो एक difference है तो यह पांच कंडिशन थे जो की काफी ज्यादा तो इसी को पढ़ते हम elasticity of demand के अंदर कि किस तरीके से डिवांड कर हो है वह changes होते रहते हैं इसके अंदर पांच condition आते हैं जिसको हमने clear कर लिया है तो I think आपको यह पांच कंडिशन सही तरीका से clear हो गया होगा अगर कहीं पर भी कोई कि अब हम पढ़ेंगे कि elasticity of demand को मैजर कैसे किया जाते हैं मतलब कि उसको मात्य कैसे हैं तो उसी पॉइंट को हम इस concept के अंदर समझने वाले हैं इसके measurement के तो काफी सारे तरीके हैं लेकिन हम यहां पर तीन सबसे important जो method है इसको measurement का उसको हम discuss करेंगे आज किस class में तो सबसे पह इससे क्या होता है जो हमारे demand पर फरक आ जाता है तो हम उसको बोलते हैं कि demand में कितना ज्यादा changes हुआ that is elasticity of demand तो जब हमने theoretically तो बता दिया कि इस तरीके से जो changes आता है लेकिन अगर हम उसको बिल्कुल math के form में निकाले मतलब कि उसको measure करने का जो तरीका होता है जिसके throw elasticity of demand को मापते हैं कि जो जिस तरीके से यहां पर देखो आपको मैंने five point clear करवाए थे five point कि कब आपका demand curve elastic है कब आपका demand curve inelastic है कब zero है तो इस तरीके से जो पांच point हमने clear किया था इसको हमने theory के through complete किया था लेकिन अगर हम इसको math के form में बिल्कुल उस तरीके से measure करें तो वहां तो उन तीन में important point को हम discuss करने वाले हैं तो यहां पर देखो नीचे स्क्रोल कर लेते हैं थोड़ा से यहां से देख सकते हैं method of measurement कि यहां पर तीन ऐसे method दे रखे हैं जिसके तुरू measure करेंगे तो सबसे फर्स्ट दे रखा है the total outlay method अब हम सबसे फर्स्ट पहली दिसक्स कर ल quantity को जितना हमने खरीदा है जितना हमने purchase कि हम multiply में price क्योंकि देखो अगर आप किसी भी shop पे जाते हो कुछ भी समान खरीते हो तो आप क्या करते हो उसके जितनी quantity लेते हो आप उसको उसके price से ही multiply करते हो for example अगर कोई जो मालो pen है जो 10 रुपीज का है हमने उसके 4 रुपीज को खरीद लिया तो हम उसको 40 रुपीज ही देंगे क्यों कि अगर वह 10 रुपे का है वर हमने उसको 4 खरीदा 4 पैल लिया है तो हम उसको multiply कर लेंगे 10 multiply by 4 तो एक वर में 40 आ जाएगो तो हमने कितना expense किया कितना expenditure किया हमने 40 किया तो यह क्या है यह expenditure का एक तरीका हो तो जो कि कि हमारा normal life में हर कोई person यूज करता है चाहिए वो पढ़ाओ ना पढ़ाओ इतना सब को पता रहता है कि किस तरीके से जो expenditure है उसको हम नापते है या हमें पता रहता है कि किसी भी चीज को अगर हमने purchase किया तो हमें सामने वाले person को कितना ज्यादा amount पे करना है तो यह तो हो यह हमारा expenditure कैसे find करते हैं उसके बाद इसे define करता है चीजों को कि जैसे कि when due to price change the quantity demanded of a good change कि जैसे कि हमें पता है कि अगर price में changes आता है तो उससे क्या होता है कि हमारा किसी भी product के लिए जो हमारे demand रहता है उसके quantity में changes आता है मतलग कि हम उसके amount को जितरा खरीते हैं उसमें changes जाईज आता है price according या तो हम कम खरीते हैं या तो हम उस चीज को ज्यादा ख़ीने लग जाते हैं. इस के according क्या होता है जो हमारा total outlay रहा है उसमें changes आता है जैसे मैं बहुत है आइंग जैसे price the quantity को सब्सें आता है तो आप क्या को कौत्यों को कम खरीते हैs उप्राइज एह स क्या करते हैं क्वांटिटी में चेंजीज कर देते हैं इससे क्या होता है जो हमारा टोटल आउट लहीं वह आप जैसे कि हमें पता है कि अगर- septent से अगर ज़्यादा है तो इससे क्या होगा टोटल आउटले of consumer will be larger larger हो जाएगा किस से हो जाएगा than before in case fall in price कि जब price में जो कमी था या उसके price में जब कमी थी जिस time पे उसके according क्या हो जाएगा जो हमारा total outlay है उसमें changes आजाएगा और वो larger हो जाएगा तो कहने का मतलब यह था कि जब total outlay method हम पढ़ते हैं तो इसके according हम यह जानते हैं कि किस तरीके से जो हमारा price के percentage में कुछ changes आता है जो कि हमारे quantity में होने वाले changes से जादा रहता है तो यह हमारे total outlay method के अंदर आता है अगर आपको समझ आ गया तो सही है है जो है कि आपको यह method clear होगर है अगर आपको नहीं आया तो इसको हम दूसरे तरीके से समझते हैं मतलब कि एक ही चीजों को कर अवा हम दूसरे तरीके से बारबर पड़ते हैं सेम उसी तरीके सियाँ पे न्युक्स कर लेते हैं अगर लेया पर कोई भी confusion हुआ होगा तो यह यहां पर जाके clear हो जाएगा on the other hand यह बता रहा है if the percentage change in quantity कि अगर आपके quantity में कुछ percentages changes आजाता है तो उससे क्या होगा demanded is less than the percentage change in price कि आपके percentage जो change हुआ है में वह क्या हो जाएगा आपके quantity में होने वाले changes से कम है तो इससे क्या हो जाएगा the total outlay of consumer will be smaller यह आपका जो total outlay है उसमें changes आजाएगा और वह smaller हो जाएगा कैसे हो जाएगा than before in case of a fall in price and larger than before in case of a rise in price कि जैसे आपके जिस case में आपका prices में कमी आगया था और दूसरे तरफ देखा जाएगा लार्जर हो जाएगा आपके prices में rises होने से मतलब बढ़ने से तो यह था हमारा total outlay method का definition अब हम पढ़ने वाले हैं कि जब total outlay method में changes आता है तो वो किन case में elastic रहता है कौन से case में वो unit elastic रहता है और कौन से में वो in elastic रहता है मतलब कि इसके अंदर भी 3-4 cases है उनको हम discuss करने वाले हैं तो यह जो cases है इनको समझने से पहले आपको इसका definition है जो कि मैंने आभी अभी बोक्स में सही तरीके से बता देना ताकि मुस्स चीश को वहीं पर explain करके आपके डाउट को clear कर पाऊं तो आई थिंक आप मेरी बात को समझ रहे हो कि आपको यह clear होना चाहिए अगर जहां पर भी कोई भी confusion है कोई भी आपको यहां पर confusion create हो रहा है तो आप comment के तुरू पू इन इलास्टिक मानेंगे तो इसको define करने से पहले मैं आपको figure की थुरू बता देतु है यहां पर जो diagram given किया गया है जैसे कि यहां पर prices दे रखा पहले 9 फिर 8 फिर 6 और 5 इसके according ही हमारा जो quantity दे रखा है 9 रुपीज पे 13 दे रखा है 8 रुपीज पे 15 6 रुपे 20 और 5 रु कि तो हमारा टोटल आउटले हाल जाता है 117 हम 8 को 15 करते हैं तो हमारा टोट आउटले है 120 अ अगर हम चिक्स को 20 करते हैं दुबारा से 20 और हम 5 को 23 से करेंगे 0155 यह तो आपका marriage करीं साट इसको समझते है कि किस तरीके से चेंज को यहां पर दिखाया गया है तो पहले आपको पहले पढ़के बताती हो फिर मैं आपको एक्जाम्पल के थुरू बताती हो कि जब डिमांड को कब डिस्क्राइब किया जाएगा इलास्टिक मतलब कि जब टोटल आउटले मैथद के थुरू हम समझेंगे किस तरीके से मेजरमेंट के जाएगा तो कौन से केस में लास्टिक निज रहा है उसके according हमारा जो डिमांड है उस मतलब डिमांड और क्वण्टिटी को मतलब कि हम अपने हम अपने प्राइस को क्वण्टिटी को लिकर करनें करें तो ठो चो टो टो ट्ट्ला अउटले को तो हमने निकाल दी यह तो एमारा बेस हो जाएगा उसके बाद एको फर्स्ट केस है जब हम इलास्टिक मानेंगे एट रुपीज के अकोडिंग जो हमारा क्वांटिटी है वो 15 है और टोटल आउटले कितना हो गया 120 पहले टोटल आउटले कितना था 117 अब कितना हो गया 120 तो पहले से ज्यादा बढ़ गया यह को कहींगे लास्टिक यहां पर लाइन के थूपी डिफाइन क्या गया है कि अगर कंज्यूमर का जो टोटल आउटले है वो अगर बढ़ जाता है आफ्टर दा प्राइस चेंजिस की प्राइजिस में चेंजिस आने के बाद जैसी आप देख सकते है नाइन के बाद प्राइ चेंजिच जाने के बजए से तो लेकिन उस चंड़ेशन में जो आपका तोल आपका ट, वो टोट देख सकते हो ड्रेट्षर के मतलब कि अगर हे को हम प्रिमार के अमन ऐकर कर इंगे कि अगर बन पलवा बन抗ा बन वुरघण अगर के बना क्रबिवां हो ग्रेटर रहेंगे किसी total outlay को पहले base ले लेंगे उसके अधार पर हम comparison करेंगे तो यहाँ पर आप देखो prices में घड़ जा रही है prices जो हमारी decrease हो गई है जो quantity है वो हमारी बढ़ गई है और जो हमारा total outlay है वो पहले से बढ़ गया है अगर prices में changes आने के वज़े से हमारा जो total outlay अगर वो बढ़ जाता है तो इसको हम कहेंगे elastic उसके दैन उसके बाद if the total outlay of consumer will remain the same कि अगर consumer का जो total outlay है वो same रहता है even after a rise or fall in price price में चाहे rises आजाए मतलब price चाहे बढ़ जाए चाहे price में fall आजाए कमी हो जाए उसके according prices से हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है prices चाहे बढ़ जाए चाहे गड़ जाए लेकिन उस condition में जो consumer का total outlay है वो अगर remain रहता है उसमें कोई भी changes नहीं आता है तो उस condition में हम demand को कहेंगे unit elasticity तो यहाँ पर आप देख सकते हो prices में 8 के बाद कितना आगे 6 आगे मतलब कि जो प्राइस है वो गड़ गई है जो quantity है वो 15 से 20 आगे इत मिंस वो बढ़ गई है लेकिन जो total outlay है वो 120 पहले भी था और 120 अब भी है इसका मतलब क्या है कि demand जो है यहाँ पर जाके आपका unit elasticity है तो यहाँ पर आपको दो point clear हो गया होगा third point जो है यहाँ पर यह क्या है inelastic है जो कि first वाले का opposite है यहाँ पर क्या बताएगे if the total outlay of consumer after the price change is less than the original outlay कि अगर original outlay के comparative मत उसके comparatively अगर हम देखेंगे तो जो consumer का जो present का जो outlay है वो अगर पहले की original outlay से कम है तो इस case को कहेंगा हम inelastic जैसे की example के तुरू देखो prices जो है 6-5 आगया quantity 20-23 लेकिन जो हमारे total outlay है वो पहले 120 था और अब आगया 115 means यहाँ पर आपको पांच का difference दिखाई दे रहा है तो इस condition को हम क्या कहेंगे inelastic तो यह तीन पॉइंट है जो कि हमारे total outlay method को define करते हैं तो I think आपको यह समझ आ गया होगा फिर भी अगर कहीं पर कोई तो आप मुझसे comment के तुरू पूछ किए अपने डाट को clear कर सकते हो और यहां पर जो line given किया गया है इसमें वही line बताएगा जो कि में आपको describe कि आपको समझा है तो I think यह first method आपको समझ आ गया होगा सारे changes दिखाए देते हैं मतलब कि elasticity को आप कई तरीके से measure कर सकते हो लेकिन जब आप elasticity को graphical form में उसको समझते हो या उस version में रिपर्जाइंट करते हो तो यह method के अंडर आता है जिसको अभी आपने देखा कि the graphical method of measuring elasticity तो इसको हम क्या करेंगे ग्राफ की तुरू संझेंगे कि यहां पर आपको एक diagram भी दिखाए दे रहा है जिसमें जो यह point है y-axis इस पर price को दिखाए गया है और जो आपका x-axis है इस पर हमारे quantity को दिखाए गया दिमांड को दिखाए गया है तो basically यहां पर पहले जो आप हमारा demand था वो A O से लेके A तक में दिखाए गया है बाद में price falls from RA to BD कि जैसे ही जो price है वो fall हो गया price जो है वो कम हो गया RA से BD हो गया मतलों यहां पर दिख रहा है यहां से लेके हमारा जो next जो price level हो गया वो कितना होगे BD हो गया इसके according क्या हुआ quantity demanded increase from OA to OB तो इससे क्या हुआ जो हमारे demand है वो OA से बढ़के OB हो गया तो यहां पर य क्या है यह चेंजिस है जो की elasticity को measurement कर रहा है तो यहां पर क्या है मिलास्टिसिटी के लिए एक यहां पर फॉर्मॉले का यूज करेंगे जहां पर दिखा गया है डैल्टा क्यू दिखा गया मतलब कि क्यू है क्यू है sorry demand में sorry quantity में कितना ज्यादा changes आया है वाई में वही लें इस तरीके से measure करेंगे जैसे कि हमने formula रख लिया कि पहले क्या करेंगे quantity में कितना ज्यादा changes आया है तो पहले हमारा changes कितना है a b तो हम इसके जगह पर रख देंगे a b then उसके बाद quantity में फिर कितना changes आया CR मतलग यहां पर आप दे सकतो C से लेके R तक में तो इसके बाई में रख देंगे CR P के पर प्राइस रख देंगे AR Q के पर इसका quantity रख देंगे और इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो यह क्या है एक तरीका है measurement का जिसको हम इस तरीके से सॉल्व करते हैं lower segment of the demand curve बाई में अपर segment of the demand curve का जो ऊपर वाला लेवल है ऊपर वाला जो भाग है वो रखेंगे उपर में जिसको हम numerator पे रखेंगे और उसके denominator पर रखेंगे हम upper segment की जो उसका उपर वाला भाग है उपर वाला level है उसको हम रखेंगे इसके denominator पर मतलब कि उपर वाले को lower को रखेंगे उपर और upper को रखेंगे नीचे इस तरीके से solve करके हम इस method के थूरू भी अपने में रहता है तो क्या होता आपस में चीजों को relate करने में और सही तरीके से समझने में काफी ज्यादा help करता है तो यहां पर आप सबसे पहले diagram को देख लिए कि किस तरीके से तीन condition को दिखाया गया है तो सेम इसके according ही अब हम इसके demand curve is described as perfectly inelastic कि जहां पर हमारा जो demand curve है उसमें किसी भी point पर demand जो है वो zero है तो मतलग यहां पर आपको figure की थूरू भी दिखाए दरफ प्राइजी जो है वो बढ़ती जा रही है मतलग P1 से P2 P3 इस तरीके से बढ़ती जाएगी लेकिन जो हमारे demand कर वह बिल्कुल एक specific point पर fix है वो आगे की तरफ नहीं बढ़ रही है यह जो हमारे elasticity है यह हमारा perfectly inelastic है उसके बाद जो second condition है यहां पर देखो यह बताएगया है कि जहां पर क्या हो जाएगा an infinite amount of the commodity is brought at P10 मैं आपको simple language पहले बता देती हुए diagram के थुरू कि जहां पर हमारा prices में changes कुछ नहीं आएगा मतों prices से कोई फर्क नहीं पड़ता है लेकिन उसी fixed price पे हमारा quantity का एक demand रहता है वो change हो सकता है मतलब वो बढ़ भी सकती है वो घड़ भी सकती है तो इस condition में क्या होगा हमारा elasticity है वो हो जाएगा हमारा perfectly elastic उसके बाद जो third point है जहां पर क्या होगा जो हमारा diagram के थुरू हम देख लेते हैं कि यहां पर क्या होगा होने का वो उसके quantity से ज्यादा changes दिखाए देगा कुछ केस ऐसे हैंगे जहां पर जो quantity में होने वाले percentage है वो हमारे price में होने वाले quantity percentage से ज्यादा रहेगा तो इस वाले case को हम क्या कहेंगे जो हमारा third point है इसको हम कहेंगे elasticity और इसको हम rectangular hypergola भी बोल सकते हैं तो यह हमारे 3.4 जो हमारे figure दे रखा था इसके थुरू हमने clear कर लिया तो इस तरीके से कहम elasticity को measurement कर सकते हैं उसके बाद ही इसको थोड़ा से और briefly बताया गया the concept of ARC elasticity इसको थोड़ा से और ज्यादा डीपली बता रहा यहां पर इसके quantity में और quantity में changes थोड़ा बहुत होता है तो यहां पर एक method दे रखा है जहां पर इस formula का use करेंगे अगर आप ARC method दे रखा है उसके आप अगर सिंबल जो concept दे रखा अगर आप उतना समझ के और उसके diagram को समझ लेते हो आप इतना समझ जाते हो कि आपको किस तरीके से exam में attempt कर दो तरीके अलग अलग बता रहें किस तरीके साफ measurement कर सकतो यहां पर कुछ formula दिखाई दे रखें इसको समझ लेते कि किस तरीके से यहां पर बतायागे है सबसे पहले बतायागे है of two end values जिसको हम p0 के थ thereon नोट करेंगे और जो हमारा original price का रहा हूँआग लाएगा उसके बाद जो हमारा पे वं कि पहले वाला क्वांटिटी कितना था और बाई में टू तो यहां पर यह फॉर्मूला जिखाए दे रहे हैं इसके तुर में चीज़ को थोड़ा से ब्रीफली करके और मतलग कि जो भी हमें फॉर्मी एक्जाम फॉर्म में जो एक कोश्चन दिया रहता है उसके तुरू आप लिए को इस तरीके से पूरा उर्म करना है तो हम यह onda चुटी कर देख रहे हैं तो इस तरीके से पॉइंट है ये इस तरीके से सबचाए जाएगा तो ये सब्सक्राइब मतलब कि एस तो हमें पता है कि डिमांड प्रāj का काफी सारे अलग पॉइंट भी है जो कि किसी भी गूर्स के किसी भी प्रोड़क्ट के इलास्टिसिटी को अफेक्ट करते हैं तो इन ही सारे पॉइंट को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे तो आज किस क्लास को बस इतना ही रख लेते यह जो आपको सामने स्क्रीन पर दिखाए स्क्राइशचे को सब्सक्राइब तो इसे हम रिमेनिंग टोपिक को कवर कर लेंगे तो आज किस क्लास में बस इतना ही रख लेते आई होगा क्योंकि सारी चीजों को काफी ब्रीफरी तरीके से समझा है बट अगर फीर बी कहीं पर कोई भी डाउट है आपको तो आप उसको कोई भी डावट कोई दावट को पूछ रहें कोई भी डावट को क्रेट मत होने देना डावट है उसको तुरंद क्लियर कर लो क्योंकि वह ज़ोगा आगे जाके वह कंफिजन काफी जयादा बड़ी हो जाती है और जो सब्जेक्ट है वह में समझ नहीं आता हमें लगता कि का आपको क्लास समझा गया होगा बार बार मैं रिपीट कर रहे हूं कि ना समझा आपको सही लगा होगा वीडियो को लाइक कर देना एंड अगर आप चैनल पर फर्स टैम विजिट करें तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना क्योंकि इस चैनल के थुरू मैं आपको और भी सार इसमें डिमेंग टॉपिक को कवर कर लेंगे तो आज के इस क्लास में बस इतने थाइक यू सो मच